चेहरे पर गजब का निखार लाएंगे दादी माँ के ये पुराने नुस्खे। क्या आप खूबसूरत दिखना चाहती हैं? इसके लिए क्या आप पार्लर जाती है या तरह तरह के कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल करती है? लेकिन अगर हम आपसे कहें कि आपको ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप दादी माँ के पुराने नुस्खों को अपनाकर अपने चेहरे पर गजब का निखार ला सकती है, तो शायद आपको विश्वास नहीं होगा, लेकिन यह बिल्कुल सच है। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो सिर्फ एक बार इन नुस्खों को ज़रूर अपना कर देखें। नंबर वन, चीनी से करें एक्सफोलिएट। यूँ तो आजकल बॉडी को एक्सफोलिएट करने के लिए मार्केट में कई तरह के प्रोडक्ट मिलते हैं, लेकिन पहले महिलाएं घर में ही चीनी की हेल्प से एक्सफोलिएट करती थी। यह नेचुरल होने के साथ साथ बहुत ही असरदार है और इसका इस्तेमाल करने से कॉस्मेटिक की तरह बॉडी को किसी तरह के साइड इफ़ेक्ट को नहीं झेलना पड़ता। आप घर में चीनी को ऑलिव ऑयल या शहद में मिलाकर घर में एक्सफोलिएट कर सकती है। इससे स्किन के डेड सेल्स तो हट ही जाते हैं और आपकी स्किन सॉफ्ट भी हो जाएगी। नंबर टू, टोनर के लिए सेब का सिरका। क्या आप जानती हैं कि सेब का सिरका बॉडी को डिटॉक्स करने के साथ साथ टोनर की तरह भी इसका इस्तेमाल कर सकती है। सेब के सिरके की कुछ बूंदें पानी में मिलाकर चेहरे की क्लींजिंग के बाद इस मिश्रण का उपयोग टोनर की तरह कर सकती है। इसके अलावा इसके इस्तेमाल से आप अपने बालों में चमक भी ला सकती है। जी हाँ, अगर इसे आप शैम्पू करने के बाद अपने बालों पर लगाएंगी तो आपके बालों में अच्छे से चमक आ जाएगी। नंबर थ्री, ऑलिव ऑयल से करें मॉइस्चराइजर। अगर आपकी स्किन ड्राई या सेंसिटिव है तो आप अपने स्किन ऑयल का इस्तेमाल करें। यह आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। जी हाँ, ऑलिव ऑयल एक बेहतरीन नेचुरल मॉइस्चराइजर है। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स व नेचुरल एसिड्स स्किन के लिए वरदान की तरह काम करते हैं। यह स्किन की नेचुरल नमी को रिस्टोर और सूरज की हानिकारक किरणों से त्वचा की रक्षा करता है। आप चाहे तो इसका इस्तेमाल त्वचा पर ऐसे ही कर सकती है या ऑलिव ऑयल में दूध व शहद मिलाकर भी एक फेस पैक की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर फोर, डार्क सर्कल के लिए खीरा। यह बात तो शायद आप जानती ही होगी कि महंगी महंगी क्रीम की तुलना में खीरा आपकी आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है। जी हाँ, दादी माँ का ये नुस्खा तो शायद आप आजमाती ही होगी, लेकिन आज हम आपको एक बार फिर से इसकी याद दिला रहे हैं। खीरे के पतले टुकड़े काट कर अपनी आंखों पर रखिए। खीरे में हाइड्रेशन गुण होते हैं जो नेचुरल तरीके से आंखों को ठंडक पहुंचाते हैं और डार्क सर्कल से छुटकारा दिलाते हैं।
नंबर फाइव, निखार लाए मलाई। आपने देखा होगा कि आपके घर में दादी माँ हमेशा ओठों के फटने पर मलाई लगाने की सलाह देती है, लेकिन दादी माँ का कहना है कि मलाई हमारे स्किन के लिए भी बहुत अच्छी होती है। इसे लगाने से त्वचा में गजब का निखार आता है। इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि स्किन को मॉइस्चराइजर करने के लिए दूध के ऊपर से ताज़ी मलाई निकालें और इससे पूरी स्किन की मसाज करें। यह इतनी असरदार है कि आपको एक बार में ही फ़र्क महसूस होने लगेगा। तो देर किस बात की, अगर आप भी चेहरे पर गजब का निखार चाहती है तो आज से ही दादी माँ के इन नुस्खों को ट्राई करें। ऐसी ही और जानकारी पाने के लिए चैनल पर जुड़े रहे। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आपको ऐसी बहुत सारी वीडियो देखने को मिलेगी। धन्यवाद।